IPL 2021 के फेज टू में क्या होने वाली है royal Challengers Bangalore की प्लेइंग 11, कौन से चार ओवरसीज प्लेयर्स को प्लेइंग 11 में मौका दिया जाएगा, आज के वीडियो में हम बात करेंगे। तो वीडियो ओवरऑल काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर दोस्तों आप भी हो टीम RCB के फैन और चाहते हो डेली अपडेट्स, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दे ताकि आपको वैसे ही RCB टीम की न्यूज़ सबसे पहले मिल सके। अब दोस्तों इस वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। IPL 2021 के रिमेनिंग सीजन से वॉशिंगटन सुंदर रूल्ड आउट हो चुके हैं और RCB टीम ने इनके रिप्लेसमेंट पर आकाशदीप को शामिल किया है। लेकिन दोस्तों ये एक तेज गेंदबाज है तो शायद RCB ने यूएई की कंडीशंस में प्लेइंग 11 में मौका ना दे और इनकी जगह पर RCB टीम किसी स्पिनर को मौका देगी। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं यहाँ पे टीम RCB की प्लेइंग 11 की और सबसे पहले बात करते हैं ओपनर्स की। तो यहाँ पर दोस्तों हम सभी को ओपनिंग में विराट कोहली और देवदत्त पडिक्कल एक बार फिर नजर आने वाले हैं। IPL 2021 में दोनों खिलाड़ियों के नाम 380 से ज्यादा रन है और स्ट्राइक रेट भी दोनों खिलाड़ियों की ठीक ठाक है। तो दोस्तों RCB की टीम से हम सभी को ओपनिंग करते विराट कोहली और देवदत्त पडिक्कल नजर आएंगे। नंबर तीन की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों ग्लेन मैक्सवेल हम सभी को यूएई की कंडीशंस में नजर आ सकते हैं और IPL 2021 में ग्लेन मैक्सवेल RCB टीम से सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी है। नंबर चार की बात करें तो यहाँ पर एबी डिविलियर्स हम सभी को नजर आएंगे। नंबर पांच पे दोस्तों यहाँ पे RCB की टीम के पास मोहम्मद अजरुद्दीन और रजत पाटीदार दो विकल्प मौजूद है, लेकिन यहाँ पे शायद RCB की टीम मोहम्मद अजरुद्दीन को प्लेइंग 11 में चांस देगी। रजत पाटीदार को दोस्तों पहले भी प्लेइंग 11 में खिलाया जा चुका है, लेकिन दोस्तों उनका स्ट्राइक रेट कुछ ज्यादा खास नहीं था, जिसके कारण मोहम्मद अजरुद्दीन को RCB की टीम नंबर पांच पर ट्राई कर सकती है। अब दोस्तों बात करें नंबर छह की तो यहाँ पर टीम RCB के पास दो विकल्प मौजूद है। पहले है TIM DAVID और दूसरे हैं वनिंदु HASARANGA. जैसे कि दोस्तों आप सभी को पता है वनिंदु HASARANGA RCB की टीम से प्लेऑफ्स के मुकाबले नहीं खेलेंगे, यानी कि ओवरऑल हम बात करें तो RCB की टीम के लिए सात मुकाबलों में अवेलेबल रहने वाले हैं और सात में से कम से कम RCB टीम इनको चार मुकाबलों में प्लेइंग 11 में जरूर खिलाएगी। और प्लेऑफ्स में तो दोस्तों कंफर्म है कि हम सभी को TIM DAVID RCB की टीम से फिनिशिंग का काम करते हुए नजर आएंगे। और ये दोस्तों मेरे ख्याल से सबसे बढ़िया विकल्प है टीम RCB के पास, क्योंकि दोस्तों TIM DAVID एक पावरफुल खिलाड़ी है और जिस तरीके के बल्लेबाजी करते हैं तो ये RCB की टीम से थ्री डाउन या फोर डाउन हम सभी को नजर आ सकते हैं। अब दोस्तों बात करें यहाँ पर नंबर सात की तो यहाँ पर RCB की टीम शाहबाज अहमद को चांस देने वाली है। शाहबाज अहमद दोस्तों एक स्पिनर है, जिसके कारण इनको प्लेइंग 11 में मौका दिया जाएगा और वॉशिंगटन सुंदर के बाहर होने के बाद Shahbaz Ahmed best option RCB की टीम के लिए रहेंगे नंबर सात के लिए। अब दोस्तों नंबर आठ की बात करें तो यहाँ पर RCB के चौथे ओवरसीज प्लेयर आएंगे जिनका नाम है काइल जेमिसन। इनकी जगह भी दोस्तों ऑलमोस्ट कंफर्म है। नंबर नौ की बात करें तो यहाँ पर हम सभी को दिखेंगे हर्षल पटेल, जो कि अभी IPL 2021 में पर्पल कैप होल्डर है। नंबर दस की हम बात करते हैं तो यहाँ पे मोहम्मद सिराज दिखेंगे और नंबर ग्यारह पे यूजी चहल हम सभी को टीम RCB से नजर आने वाले हैं। तो कुछ इस तरीके की प्लेइंग 11 दोस्तों यहाँ पे यूएई की कंडीशंस में RCB की टीम की होने वाली है। IPL 2021 के पहले भाग में हम सभी ने देखा नंबर छह पर कभी RCB की टीम ने डैनियल सैम्स को ट्राई किया तो कभी डैनियल क्रिश्चियन को, लेकिन दोस्तों अब RCB की टीम के पास Tim David और वनिंदु HASARANGA बेहतरीन विकल्प मौजूद है। और अब दोस्तों यूएई की कंडीशंस में Tim David या तो हम सभी को HASARANGA playing 11 में शामिल होते हुए नजर आएंगे। दोस्तों आप लोग को क्या लगता है क्या होने वाली है टीम RCB की प्लेइंग 11, आप लोग comment करके जरूर बताना। और अगर दोस्तों आप इस प्लेइंग 11 से एग्री करते हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसे ही टीम RCB के अपडेट्स पाने के लिए। और टीम RCB की इंटरेस्टिंग वीडियोस और न्यूज़ पाने के लिए आप लोग मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को एंड करते हैं और मिलते हैं अगली वीडियो में।